सलाम करता था आपकी ताकत को मिला से एक एक कारेकरता को सलाम करता हूँ मैं और सिर्फ डंडे खाने के लिए नहीं क्योंकि भारतिय जंता पार्टी की जो एक्सपर्टीज अभी संजय भाई ने बताई उनमें एक शामिल है कि दूसरी पार्टी के कारेकरताओं को और नेताओं को तोड़ने के दबा के दमगा के सामदांद बेद करके जेल में भेजने की धमकी दे के जेल में भेज के उनके हमले करवा के उनको धमकी करवा के एक मात्र एक्सपर्टीज किसी पार्टी ने पाई है तो वो भरती जंता पार्टी है लेकिन उसके बावजूद आप टिके रहें एक एक अगमी टिका रहां एक एक अगमी जुका नहीं टूटा नहीं मैं जानता हूँ किस-किस के ऊपर क्या क्या दवाब नहीं था और क्या क्या नहीं होगा और क्या क्या धंकिया नहीं आ रही थी लेकिन उसके बावजूद बेबाकी से खड़े रहें सीना ताम के खड़े रहें उस सीने तने हुए सीने को मैं सलाम करता हूँ आप लोगों आप डटे रहे और आज देखें मज़े की बात अब तो दुश्मन भी इस बात को मानने लगा है कि यार इन आमादमी पार्टी वालों में कुछ तो मिट्टी है जो सत्रे सत्रे महिने चैचे महिने जेल में रह जाते हैं इनके नेता उसके बावजूद ना जुकते हैं ना मिट्टी पर भगत सिंग का पसीना की बूंदें गिरी हुई है जिस मिट्टी पर गांधी ने गोली खाई थी जिस मिट्टी पर भगत सिंग के पसीने की बूंदें गिरी हुई है जिस मिट्टी पर खड़े होके बाबा सहाब ने तुम्हारी जैसे लोगों की ताकतों के उ उस मिट्टी से ये बने हुए हैं, इनको तुम्हारी तोता मेना क्या तोड़ पाएंगे, तुम्हारे CBI और ED क्या तोड़ पाएंगे इनको, नहीं टूटे लोग, और मैं जेल में बैठा बैठा दुआ करता रहा और स्तलाम करता रहा अपने एक एक साथी को, कि ये है अरवि पाएंगे था मुझे सकते, आपने कहा ना कि आप हांसू भाते थे, बहर, मैं कहता हूँ, मैं फक्र से सीना चोड़ा करके, उस जेल की कोश्री में बैठा होता था अपने, आपने एक बाई के उपर, ये बहन के उपर, ये मेरी ताकत थी, जेल के अंधेरे, मैं कहूंगा कि जेल के अंदेरे में ये ताकत तो होती है कि वो तोड़ तो सकती है लेकिन जिसके बाहर इतना प्यार इतनी ताकत इतना सम्मान मैं कल से उतरा हूं मुझे किसी ने बोला मनीश जी 17 महीने बाद आ रहे हो दो दिन के लिए रेश्ट पे चले जाना मैंने का यार जेल के बाहर मैंनीश सवाद्या मेरा भाई बाहर आ गया है और मैं करण नहीं मैं तो चुट्टी जा रहा हूं यहार नहीं खोन पसीना बहाने के लिए बाहर आया हूं चुट्ट्टा मनाने के लिए नहीं एक एक दिन जो संजय भाई ने नारा दिया है कि इनकी जमाने जब कराएंगे आज से और अभी से लग रहे हैं और बीजे पी वालो धूंड ते रहे जाओं के कहा गई वोटे हैं कहा गई वोटे हैं आज से लगना है सबको जो सुन रहे हैं सोशल मीडिया अर मेडिया के माध्यम से एक-एक कारेकरता साथी को कहना चाहता हूं दिल्ली के एक-एक नागरि को कहना चाहता हूं कि ताना शाही के खिलाफ तो एक एक आदमी को वोट करना पड़ेगा सवाल हमारा नहीं है ताना शाही के खिलाफ यह जो लड़ाई है सिर्फ आम आदमी पार्टी के कारे करता हूं की नहीं है यह देश के एक एक आम आदमी की है मैं जेल में था अभी तो क यह सारी खबने विचलित करती थी यह विचलित नहीं करता था कि जमानत होई कि नहीं हो इससे कभी मेरे को विचलन नहीं हुआ मेरे को विचलन किस चीज से होता था मैं देखता था कि देश के कितने कितने बड़े बड़े व्यापारियों को इनों ने 500-600 बड़े बड़े व्यापारियों को इनों ने जूटे केसिस सचे केसिस इधर उदर के केसिस में लबना के बंद कर दिया गया है उनका किसी party वाटी से भी कोई लेना देना शायदी होगा लेकिन आप सोचो कि एक व्यापारी अगर कोई महनस से काम कर रहा है और उसके उपर क्योंकि उसने चंदा नहीं दिया या उसने आपके किसी party के नेता से कोई पंगा ले लिया आपने उसको उठा के जेल में डाल दिय एडी के केस लगा के जो केस आतंकवादियों पर ड्रग महाफियां पर लगाया जाते हैं वैसे वैसे खतरना केस लगा के एक व्यापारी अगर जेल में डाल दिया जाता है उसके पीछे हजारों परिवारों को रोजगार मिल रहा होता है वो भूके मरने लगते हैं उनकी ब गरले जिल में चला जाता है हजारों हजार लड़के लड़कियां जो वां नौकरी कर रहे होते हैं उनके घर में तैंशन होजाती है क्या करेंगे कल को कहां से खाएंगे आपको समझ में आता है नोकरियां खा रहे हो आप खिलाफ लड़ाई नहीं है यह तो ताना शाही है मुझे बताओ कि दस साल अभी थोड़े दिन पहले बहना अच्छी लड़ रही थी उसके लिए दस हजार शिक्षकों को इन्हों ने दिल्ली सरकार के स्कूलों के एक रात में रात को दो बजे औरट पास कराया ट्रांसफर कर है कल को टीचर का ओरर मिल रहा है नहीं-ना हमने तो 10 000 टीचर्स इदर से उधर कर दिया है क्यूंकि हमें तो ट्रांसफर पोष्चिंग का शौक था अब तुम भार में ज्यो ये ताना शाही नहीं तो और क्या है बात देस हजार टीचर्स कि नहीं है उन लगखों बचों की ह झिनको वो टीचर्स पढ़ा रहे थे तुम अपनी अफसरी में तुम अपनी ताना शाही में 10,000 टीचर्स को एक रात में इधर से उधर उठा के फैंक देते हो यह ताना शाही नहीं है तो और क्या है यही तनाशाही है जिसके खिलाफ हमको आवाज इठानी चाहिए आज दिल्ली में मैं जब सरकार में था उस वक्त दिल्ली जल बोर्ड का नगर निगम चुनाव से पहले पैसा रोक दिया गया था और आज तक दिल्ली जल बोर्ड का पैसा नहीं दिया गया फाइनेंस डिपार्टमेंट के अफसरों से इधर उधर से फाइलों पे कुछ-कुछ काला पीला करवा के रुकवा रखा है पैसा इंजिनियर्स परिशान है इलाके के नाले साफ नहीं हो रहे और वो कह रहे हम तो पैसा नहीं देंगे लोर्थ कोरणे लेड़ से जल ब॔र्ड का पैसा नहीं दिया गया जबकि पैसा बजच में पास किया विधान सभाने है यह ताना शाही नहीं है तो और क्या बताई है ताना शाही सिर्फ आम अद्भी पाइटी के नेताओं को ग्रफतार करने की नहीं है ताना शाही आपके घर के सामने जो सीवर बह रहा है उसमें जो अभी ओवर फिलो हो रहा है वो भी इसी ताना शाही की वज़े से हो रहा है जो नाली नहीं खुल पा रही है उसको डेर साल से पैसा नहीं मिला ठेकेदार को वो इंजीनियर रो रहा है बिचारा कि मैं कहां से प वे फ्लोव रहा है डेग साल से पेमेंट नहीं हो जलबोड का यह ताना शाही नहीं है तो हर क्या है आज पूरे देश में मैंने का विच्रित करती थी मुझको इस खबर है हर रोज कहीं न कहीं सुप्रीम कोट भी नाट लगा रहा है उसके बावजूद जनता अपनी सरकार चुनती है कहीं के राजयपाल को कहके जनता की चुनिवी सरकार के कानून कैंसिल करवा देते हैं कई-कई महिने तक कानून, कई-कई साल तक कानून पढ़े रहते हैं, उनकी पॉलिसी नहीं पास होने देते हैं, यह ताना शाही नहीं है तो और क्या है, नुकसान किसको हो रहा है, नेताओं को तो खाली जेली हो रही होगी, असली नुकसान तो जनता का हो रहा है, जिसको लि दिन पहले टी-वी देख रहा था और उससे पहले भी देख रहा था टी-वी में एक साल से टी-वी देखा है नि उस पर क्या सा आ हरा था आपकी ख़बरें आपकी शक्तका देखने को मिल जाती थी मैंने देखा कि देश के गाओं से एक बहुत प्यारी सी हमारी बेटी निकलक कि खेलों में देश का पर्चम लहराती है सारी दुनिया में और जब वो खड़े होके कहती है कि आपकी पार्टी के एक अफसर ने आपके लगाय हुए एक फलाने नेता ने हमें छेडा है तो आप उसको ग्रफतार तक नहीं करते और हमारी उस बेटी के उपर तरह तरह के सोसल मीड डिरेक ट्रोलिंग और यह सब कराते हो यह ताना शाही नहीं है तो और क्या है मुझे बताईए और तुमारे उस यह बेशड मी ताना शाही है कि उसको ग्रफतार तक नहीं किया जाता इस देश की बेटियां जंतर मंतर पे बैठी रही खिलारियां हम और आप सब अपन करते हो तो यही ताना शाही है दोस्तों और उस ताना शाही का चरम सुरूप हमने देखा कि अब उस बेटी के साथ क्या किया गया है तो बहुत जादे नहीं कहूंगा उस बारे में लेकिन सब को पता है किस ने किया और क्या किया आज अगर उसके आशु बहे हैं तो कुछ खेल किया गया है उस तो खेल किया गया है दोस्तों 17 महिने में जब मैं अंदर था तो अंदर रहके मैंने खूब चिंतन मनन किया ताइम ही टाइम था यहां तो आप लोग टाइम देते नहीं हो वापस आ गया हो फिर टाइम नहीं दोगे खूब चिंतन मननन किया अपने उपर भी किया समाज के उपर, देश के उपर, विवस्था के उपर, सरकारों के उपर, खुब अध्यम किया. मेरे ख्याल से मैंने कम से कम हर तीन-चार दिन में एक किताब खत्म कर देता था मैं. और कई लोगों ने भेजी, बाई पोश्च किताबें भेजी आप में से, कई लोगों ने, बहसा ये भी पढ़ो, ये भी पढ़ो, ये भी पढ़ो, तो, आप भी नहीं छोड़ते थे, बहुते काम पर लगाया रखेंगे. करीब-करीब मैं समझता हूँ, तीन सो के किताबें मैंने पढ़ी हुआ पर, हर दो-तीन दिन में एक किताबें खत्म हो जाती थी, पर, सबसे पहले, आपको ध्यान होगा, मैं गीता लेके गया था, और गीता लेके गया था, तो मेरे दिमांग में अप्रशन थे, कियार, के बच्चों के लिए दिन राच सुबह से शाम एक करके स्कूल मनवारा था, उनके लिए अच्छे आइटी में चले जाए, अच्छी नोकरिया लग जाए, कि मैंने भगवान से पूछा, अंदर आख बंद करके, कि मेरी क्या गलती थी, मैं जेल में क्यूं, तो भगवान न कि हैं कोई, उसकी बात करना हूँ, जब आदमी अंदर जेल में होता है, अकेला बैठता है, तालों में वो सीक्षों के पीछे बैठता है, तो तरह तरह के सवाल उठते हैं, अंदर बहुत जांकता है, बहुत सवाल उठते थे मन में, और बस भगवान के ऐसी गृपा है कि म जिनोवाभावे जी की, गांधी जी की, श्री श्री जी की, आचायरी प्रिशान जी की, बहुत लोगों की व्याख्या की हुई गीता है मैंने पढ़ डाली, देवदत पटनायक की, सब में से पढ़ पढ़ के मुझे बड़े सारे अंसर मिलते चले गए, मुझे अपने सवालो के अंसर मिलते चले गए, खूब गीता पढ़ी मैंने, उसके लावा मैंने दुनिया भर की एजुकेशन की बुक्स पढ़ी, अमेरिका में, फ्रांस में, जापान में, इंडिया में भी कहां एजुकेशन पर क्या काम हुआ, खूब पढ़ा मैं, कम से कम सौ सवा सो बुक्स तो मैंने एजुकेशन के बारे में पढ़ी दुनिया की एजुकेशन सिस्टम के बारे में, और मैंने एक सीज जानी दोस्तों, और मेरा इरादा और फर्म होता गया, आप और हम तो पहले से ही उस पर यकीन करते हैं, हम मेरा यकीन वहां पक्का होता गया, कि भारत को 2047 तक अगर विक्सित राष्ट्र बनाना है, तो एक-एक बच्चे के लिए शांदार सरकारी स्कूल उपलत कराए बिना कोई रास्ता नहीं है भारत को विक्सित राष्ट्र बनाना है, उससे पहले कि अपने काम, आप सब के काम और इस अध्यन चिंतन बननन के बाद लेके लोटा कि अगर भारत को विक्सित राष्ट्र बनाना है, तो देश के एक-एक बच्चे के लिए शांदार सरकारी स्कूल और जहां प्राइवेट हैं, उनकी प्राइवेट स्कूलों की फीस कंट्रोल में रखो, इसके अलावा विक्सित राष्ट्र बनाने का कोई राजमार्ग नह कर लेता हूं, तो जुमले बाज ही होगा, केवल जुमले फैंक रहा होगा, विक्सित राष्ट नहीं बनेगा, अगर कोई आदमी कहता है, कि इस देश के हर आदमी के लिए अच्छे अस्पताल, अच्छे महला क्लिनिक उप्लत कराए बिना, अच्छे सरकारी अस्पताल बन जी की आड में ताना शाही का चुनाव जीतने की कोशिश कर रहा होगा, लेकिन नहीं बन सकता, बिना शिक्षा के, बिना स्वास्त के, विक्सित राष्ट बनी नहीं सकता, दुनिया का कोई राष्ट विक्सित नहीं बना बिना शिक्षा, बिना स्वास्त और बिना रोजग आज यह जो माबाप हैं जो कल आने वाले समय के माबाप हैं यह अगर इनको सब को अच्छे Ispitaal मिल गए आने वाले बच्चों के लिए अच्छे Ispitaal मिल गए तो अपने हाप भारत विखसित हो जाएगा यह आमादमी पार्टी कर दे रही है दिल्ली में कर दिया पंजाब में कर दिया इस भरोसे पे गुजरात में गोवा में सब जगे वोटे पढ़ने लगी तब इनको दिक्कत हो रही है इसलिए इसलिए सब को जेल में डालने पा गए फिर से सलाम करता हूँ कि इनकी तमाम ताकत के बावजूद इनकी तमाम साजिशों के बावजूद बुरे वक्त में चेटान की तरह से इकठे होके खड़े रहे आप सब लोग उस जज़वे को मैं सलाम करता हूँ यह पार्टी की यह लीडर्शिप बीच बीच में लीडर्शिप यहां खड़ी है, बैठी है, कई सारे MLS साती, कई सारे सीनियर लीडर्शियां सब खड़े हैं, यह सब एक मुठी की तरह से जिस तरह से खड़े रहे वो मिसाल है, आने वाले समय में जब आमादमी पार्टी का आगे जाके राजनिती की तिहास देश का, तब लोग कहेंगे, कि सबसे बुरे दार में, पार्टी की सारी सीनियर लीडर्शिप अपना खून पसीना एक करके, सड़कों पे लड़ रही थी, एक जुठ होके लड़ रही थी, यह केजरिवाल जी का कुन्बा एक जुठ होके लड़ रहा था, केजरिवाल जी देंगे तो वो गल्टी कर रहे हैं वो भूल कर रहे हैं इस बात की दिल्ली के हर गरीब आदमी को यह एलेक्शन का एलान कर रहा हूं दिल्ली के हर गरीब आदमी को बहत्रीन शिक्षा दे के उसको समाज की मुख्यधारा में लाने का सपना पूरा करने के लिए हम अपनी जान भी देदेंगे तुम जेल की क्या बात करते हो यार js courses दराते हो लिए जान देने के लिए तो यार है बच्चों की education के लिए नौकरी के लिए च्छास्ट के लिए तो हमारी जिंदधिया भी कुर्बान हो जाएं तो कम है आप थी दरआते हो नहीं डरेंगे नहीं डरेंगे आपकी जेलों से कि इंदे कितना भी शड़ेंतर कर ले दो करोड जनता दिल्ली की उसके जीवन में खुशाली लाने के लिए फिर से हम उतरेंगे एक एक घर पे जाएंगे एक एक घर को बताएंगे कि केजरिवाल जी इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने कोई जुल्म किया है वो इसलिए जेल में है कि आपके बच्चों को एजुकेशन देने का सच्चा काम उन्होंने करके दिखा दिया वो इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने कोई ब्रेष्टा चार किया है वो इसलिए जेल में है कि आपके मोहले में जो मोहला किलिनिक चल रहा है वो मोहला किलिनिक केजरिवाल जी ने बना दिया और आप अराम से महा जा के अपना चोटे मुटी चीज़ों को इलाज करा लेते हो बड़े-बड़े सरकारी एस्पताल शांदार होते चलेगे इसलिए केजरिवाल जी जेल में है और फिर से कहूंगा कि जैसे संजय जी को निकाला जैसे मुझे निकाला और साथियों को निकाला हर साथि को और केजरिवाल जी को भी समविधान की ताकत निकाल के लएगी बारतिय जंता PARTY और इनके बारतिय जंता PARTY और इनके तोतमेना कितने ही ताकतवर हो लेकिन देश के सम्विधान से ताकतवर बस आखिर में यही कहूंगा कि हम बगसिंग के चेले हैं कहके गया था यह बात कहके गया था ना बगसिंग के चेले हैं डरने वाले नहीं हैं तुम्हारी जेलां से भी और तुम्हारे तोता मैना से भी कि सत्रे महीने में जैसे जैसा गया था मिलकुल 17 महीने पहले जैसा गया था वैसा ही दिख रहा हूं कि नहीं दिख रहा एनर्जी कुछ कम है कि जादा है जादा है ना बस इनको लग रहा था जेल भेज के एनर्जी तोड़ देंगे अब यह कहेंगे इनको जेल मत भेजो तो दुगने एनर्जी लेकर आते हैं तो दोस्तों आखिर में एक बात कहूंगा और वो इंपर्टेंट चीज है देखे मैंने सारी बात इसलिए कहीं क्योंकि ताना शाही की लड़ाई है और यह ताना शाही मेरे लिए नहीं अरविंद केजरिवाल जी के लिए नहीं आमादी पार्टी के कारे करता और नेताओं क के लिए नहीं देश के एक आदमी को बचाने के लिए है इसलिए आज कि कल जब हाँ सुबह बेल का ओडर आया उससे पहले मैं ऐसे ही टीवी देख रहा था उसमें नौ अगस्त के बारे में डिटेल चल रहा था कैसे नौ अगस्त कितना महान दिन है भारत छोड़ों अंदो मतु Außerdem the आज देख रहे है है उब को मत सबीचे है इन दर से नısर आज़ा है कि भारत छोड़ों के दिन इंसलिय दे रहें क्योंकि जेल से बहार निकूल और ताना शाही बारत छोड़ों के आवाज लगो ताना शाही भारत छोड़ों इस इस तना शाही का शिकार हरामाद में हो रहा है ताना शाही भारत छोड़ो की आवाज ठानी पड़ेगी गली-गली में महले महले में और हम यह नी कहरें ताना शाहो भारत छोड़ो हम ताना शाहो के खिलाफ नी हम ताना शाहो को भारत नी छुडवाएंगे हमने कई देशा में यह मॉडल देख लिए वो क्या करत करते हैं या उनको देश से बाहर बगा देते हैं विपक्ष्क्ष कारे करता हैं उनको जेल में ठेल देते हैं और उसके बाद कहते हैं देखो हम तो चुनाब पर चुनाब जीतते जा रहे हैं हमारी तो GDP भी बढ़ रही है हमारी तो trillion billion चल रहे हैं लेकिन है हकीकत क्या है वो चुकी है कि भाई हम तो तो दनाशाहों को भावर भगानी की हम तो तानाशाह को बाहर भगाएंगे तो ताना शाही ऐंज हमारे और आप के जीवन के लिए काम आदमी के जीवन के लिए खत्रा बन गई है इसको छुड़वाना पड़ेगा इस सम्विधान के लिए खत्रा बन गई है हमारे सामाजिक ताने बाने के लिए खत्रा बन गई है हमारी बहनों के लिए खत्रा बन गई है हमारे खिलारियों के लिए हमारे जुट हो के लड़ना पड़ेगा ये ना सोचे कि आज आपका अबीभी आईगा इक ओने ज़ने साता हैं उनके साथ जो गए और इंडिया के डेबन…… darkness control और बाकि सब पार्टियों के साथियों को कहना जाता हूं पार्टी की जिंदगी के लिए नहीं नेताओं की जिंदगी के लिए नहीं देश के लिए इकठा होके लड़ना पड़ेगा देश के लिए इकठा होके लड़ना पड़ेगा और आज कह रहा हूं इस मंत से कि अगर देश के विपक्ष के नेता एक जुठ होके हुंकार बढ़ देंगे तो केजरिवाल जी केवल और केवल 24 गंटे के अंदर जेल से बाहर आजाएंगे मैं लिखके दे रहा हूं आपको लेकिन इकठे होके करना पड़ेगा यह मैं सोची अभी तो केजरिवाल जी गए जब हम पर आएगी तो देखेंगे नहीं सब पर आई हुई है सब कोई कट्टे होके लड़ना पड़ेगा सब कोई कट्टे होके चुनाव भी लड़ने पड़ेंगे लड़ाईयां भी लड़नी पड़ेंगी कानूनी लड़ाईयां भी लड़नी पड़ेंगी और एक जुठ हो गया तो इस चुनाव में तो दिखाई दिया कि 400 पार कोई यह ना सोचे कि अलग अलग लड़ लेंगे जब हमारी लड़ाई आएगी तो लड़ लेंगे लड़ाई सब की है लड़ाई देश की है लड़ाई एक एक भारत के नागर की है सब पार्टी वालों को जिनको जनता ने थोड़ा थोड़ा भी कहीं कहीं भरोसा दिया है कही सोरेंजी आ गए ना देखो कितनी दिन मुझे निकाला अभी अर्विंजी भी आएंगे लेकिन सब को करना पड़ेगा है ऐसे नहीं की सब बसे तो मैं पस यही कह रहा हूं कि आमादी पाट्री की तरफ से तो आज हम भरोसा दिलाते हैं कि दिल्ली के चुनाव में भी और बाक था दिन